मंजिल उन्हें मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, पंख से क्या होता है, हौसलों से उड़ान होती है, हौसलों से उड़ान होती है। नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube platform पर बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करते हैं। दोस्तों, आज का हमारा विषय है BSTC 2023 के अंतर्गत संस्कृत सिलेबस, यानी संस्कृत का जो भी इसमें सिलेबस है उस सिलेबस की हम चर्चा यहाँ करेंगे। बहुत सारे विद्यार्थियों ने डिमांड की है कि सर हमें BSTC संस्कृत पूरी करवाइए। तो दोस्तों आज से आपकी क्लास शुरू है। सबसे पहले हम सिलेबस को समझेंगे। दोस्तों आप कोई भी तैयारी करें, सबसे पहले सिलेबस आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए। आप करना क्या चाह रहे हैं उसके बारे में जब तक आपको पूरी डिटेल समझ में नहीं आएगी तब तक हमारी तैयारी अच्छे से नहीं हो सकती है मित्रों। इसलिए सबसे पहले हम सिलेबस जानेंगे। उस सिलेबस में हम सारे ही बिंदुओं पर चर्चा करेंगे कि किस बिंदु में हमें क्या पढ़ना होगा और कितना पढ़ना होगा, किस तरह से हमें पढ़ना होगा जिससे कि हम बहुत अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों आप हमारे चैनल के माध्यम से कंप्लीट संस्कृत का कोर्स इसमें पढ़ सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका से आपको समझाया जाएगा। आप हमारी पूर्व की क्लास देख सकते हैं, आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसलिए चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि लगातार क्लासेज आपको तभी मिल पाएंगी दोस्तों। और चलिए अब हम आपको अब चलिए मित्रों हम शुरू करते हैं आज की हमारी इस खास इंपॉर्टेंट क्लास को। संस्कृत सिलेबस के बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि इसमें टोटल 30 प्रश्न आपके आते हैं और एक प्रश्न आपका 3 नंबर का है, तो टोटल आपके 90 नंबर संस्कृत के हो जाते हैं। ठीक है, संस्कृत कौन ले सकता है, ठीक है, इसके बारे में मैं अलग से सेपरेट वीडियो बनाऊंगा कि भाई किस तरह से आप इसमें भाषा का चयन करते हैं। आपको इसमें संस्कृत लेनी चाहिए कि सम, आपको हिंदी लेनी चाहिए, और बौद्ध का ऑप्शन भरने पर क्या होता है मैं आपको अलग से बता दूंगा। ये बिल्कुल भी कंफ्यूजन आपका नहीं रहेगा। लेकिन हाल फिलहाल में हम बात करेंगे संस्कृत के सिलेबस की। जो विद्यार्थी संस्कृत से BSTC की तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है, उनके लिए है ये खास इंपॉर्टेंट वीडियो। तो देखिए सबसे पहले हम इसमें आपको बताते हैं बिंदु नंबर एक। सबसे पहले दोस्तों इसमें दे रखा है आपके स्वर और व्यंजन, ठीक है, स्वर व्यंजन। इसके साथ में इसमें है आपका उच्चारण स्थान। क्या है? उच्चारण स्थान। अच्छे से समझ लेना, ये हमारा पहला बिंदु हो जाता है मित्रों। इसमें है स्वर, व्यंजन और उच्चारण स्थान। इसका मतलब है कि स्वर व्यंजन आपको पूरे पढ़ने होंगे। कहने का मतलब है सीधा सीधा यहां पर हम कह सकते हैं वर्ण विचार, यानी वर्ण विचार का जो टॉपिक है वो कंप्लीट टॉपिक है आपका।
अब हम बात कर रहे हैं बीएसटीसी के लिए, तो बीएसटीसी का जो लेवल रहेगा वो आपका वैसे तो बारहवीं तक का माना जाएगा, बारहवीं तक का लेवल रहेगा, ठीक है ना। तो हम बारहवीं तक के लेवल के आधार पे आपको अच्छे से बता देंगे और पहले कैसे कैसे प्रश्न आपके पूछे जा चुके हैं उनको भी आपको सॉल्व करवा दिया जाएगा, जिससे कि आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि ऐसे सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए वर्ण विचार का टोटल हमारा टॉपिक रहेगा। इसमें हम स्वर पढ़ेंगे, स्वर कौन से होते हैं, टोटल हमारे वर्ण कितने होते हैं, व्यंजन वर्ण कौन से होते हैं, व्यंजन वर्णों को कितने भागों में विभाजित किया जाता है। इसके अलावा इसमें हमें माहेश्वर सूत्रों को भी पढ़ना होगा, क्योंकि जब तक हम माहेश्वर सूत्र नहीं जानेंगे तब तक इनको आप अच्छे से समझ नहीं पाओगे। इसके अलावा इन वर्णों का उच्चारण स्थान क्या है, यानी कि जो हम वर्ण पढ़ेंगे उनका हमें उच्चारण स्थान समझना होगा। तो मैं आपको इनको बहुत ही सरल तरीका से बताऊंगा और बहुत ही एक रोचक तरीका से, एक ट्रिक के माध्यम से समझाऊंगा, आपको आराम से याद हो जाएगा, समझ में आ जाएगा। मैं तो यूं कहूं कि क्लास के अंदर ही याद हो जाएगा यदि आपने हमारी क्लास अच्छे से देख ली और सुन ली तो। ठीक है दोस्तों, देखिए एक बिंदु हमारा हो जाता है। तो स्वर पढ़ने हैं हमें पूरे के पूरे, व्यंजन हमें समझने हैं, व्यंजनों को कितने भागों में डिवाइड किया है, स्वरों को कितने भागों में डिवाइड किया है, वर्ण कितने प्रकार के होते हैं, टोटल वर्ण कितने होते हैं, ठीक है ना। उच्चारण स्थान में है, किसी भी वर्ण का उच्चारण स्थान हमसे पूछा जा सकता है। इस तरीका के इसमें कई सवाल आपके बन जाते हैं। नंबर दो पे हम चलते हैं, शब्द रूप। शब्द रूप, अब देखिए मित्रों, शब्द रूपों में वैसे नाम नहीं दिया है कि भाई कौन सा शब्द रूप आएगा। वैसे शब्द रूप बहुत सारे हैं, लेकिन उन्होंने एक हिंट दी है, अकारांत। अकारांत ऐसा वहां लिखा है सिलेबस के अंदर। अकारांत आपका पुल्लिंग होगा, स्त्रीलिंग होगा और नपुंसकलिंग होगा। तो अकारांत के हमें शब्द पढ़ने होंगे विशेष, यानी अकारांत पुल्लिंग और अकारांत स्त्रीलिंग के, और कुछ शब्द हमें नपुंसक लिंग वाले भी समझने होंगे इसमें। अब मैं आपको यहां पर कुछ 10-15 शब्द बताऊंगा जिसमें पुल्लिंग भी रहेंगे, स्त्रीलिंग भी रहेंगे और नपुंसक लिंग, तीनों लिंगों के अंदर हम 10-15 शब्द याद करेंगे, उनको समझेंगे, उनकी मैं आपको ट्रिक बताऊंगा कैसे याद कर सकते हैं, कहां से सवाल पूछा जा सकता है और किस तरह से सवाल पूछा जा सकता है। मैं आपको बहुत ही सरल तरीका बताऊंगा। एक बार आपने देख लिया तो टेंशन खत्म हो जाएगी, फिर आपको अलग से कहीं से कुछ देखने और पढ़ने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं रहेगी मित्रों। ठीक है, आपको विश्वास यदि है तो निश्चित रूप से आपको सब कुछ यहाँ चैनल पर मिल जाएगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और अपने तो एक काम छोटा सा जरूर करना है, इस वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करना है, क्योंकि आपके शेयर करने से किसी का भला हो सकता है। क्योंकि जो विद्यार्थी संस्कृत से तैयारी कर रहे हैं उन तक ये वीडियो जरूर पहुँचना चाहिए, उनको भी फायदा मिलना चाहिए। तो इसमें हम शब्दरूप पढ़ेंगे, दस पंद्रह शब्दरूप।
अब देखिए अगला है दोस्तों हमारा तीन नंबर पे धातु रूप। क्या है? धातु रूप। अब देखिए धातु रूप में भी फिक्स नहीं बताया कि भाई कौन कौन सी धातु हमें तैयार करनी है। अब इसमें तो बहुत सारी धातु हैं, आपको भी पता होगा। लकारों के नाम इसमें दिए हैं। वैसे ये पांच लकार हम पढ़ते हैं, लेकिन इसमें लट लोट, लट लोट विधि लिंग, लट लोट लंग, यानी लट लो लट लकार, लोट लकार, विधि लिंग और लंग लकार, ये इन्होंने दिए हैं। वैसे इसमें पांच का हम विशेष अध्ययन करते हैं, लेकिन सिलेबस में चार का ही नाम दिया हुआ है, तो हमें चार का ही समझ लेना है। एक लृट लकार और होता है, लेकिन उसका सिलेबस में नाम नहीं है, वो हम आपको ऐसे ही बता देंगे। बहुत ही सरल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमें यहाँ पर लगभग 10-12 धातु आपको अच्छे से करवाएंगे। 10-12 धातु तो हमें करनी ही पड़ेंगी, उनमें से लगभग आपका सवाल मिल जाएगा और उनमें से नहीं आया तब भी आपका सवाल गलत नहीं होगा। ये हम आपको तरीका इसमें समझेंगे, ठीक है। तो पूरा आप देखोगे, डेली क्लास आप ज्वाइन करोगे तो आपको बिल्कुल भी समस्या नहीं आएगी। लट लकार में हमें धातु समझनी है, लोट लकार में समझनी है, विधिलिंग लकार में समझनी है और लंग लकार यानी कि भूतकाल के अंदर भी हमें क्लास इसमें समझेंगे। आगे चलिए, ये हमारे तीन बिंदु हो जाते हैं मित्रों। इसके बाद में हमारा चार नंबर का जो बिंदु रहेगा वो रहेगा। अब देखो मेन मेन जो हमारे टॉपिक हैं, बड़े टॉपिक, उन पर हम चलते हैं। संधि क्या रहेगी? संधि। अब देखिए मित्रों, संधि के अंदर आपकी तीनों संधि आ जाएंगी। इसमें हमें स्वर संधि भी पढ़नी पड़ेगी, व्यंजन संधि भी इसमें हमें पढ़नी है और इसमें हमें विसर्ग संधि भी पढ़नी होगी। लेकिन इसमें जो मेन मेन सूत्र हैं वो ही हम पढ़ेंगे। वैसे तो संधि बहुत बड़ा एक हमारा टॉपिक होता है, लेकिन हम बारहवीं के स्टैंडर्ड को लेकर के यहाँ पर चलेंगे, आपको अच्छे से समझा देंगे। और पहले के जो पेपर हुए हैं उनमें किस लेवल के क्वेश्चन पूछे गए हैं वो भी हम आपको साथ-साथ में बताएंगे, जिससे कि आपको भी पता रहेगा कि ऐसे सवाल पूछे जाते हैं। तो ये हमारा संधि का टॉपिक रहेगा। संधि को हम अच्छे से बताएंगे, समझेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके बाद में संधि के बाद में समास। समास के अंदर मित्रों सारे ही समास हमें पढ़ने होंगे, इसमें कोई अलग से सेपरेट नाम नहीं होता है। समास क्या होता है, समास कितने प्रकार के होते हैं, अव्ययीभाव समास के उदाहरण कैसे होते हैं, क्या उसका नियम होता है, कर्मधारय समास है, बहुव्रीहि समास है, द्विगु समास है, द्वंद्व समास है, इनके बारे में हम आपको अच्छे से बताएंगे। इनके जो मोस्ट उदाहरण हैं, पहले जो पूछ लिए गए हैं, उनको भी आपको क्लियर करवा दिया जाएगा, जिससे कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। संधि, समास, इसके बाद में एक आता है हमारा कारक।
कारक, कारक के अंदर देखो दोस्तों विभक्तियां होती हैं, इसमें नियम होते हैं कि कहाँ पर प्रथमा विभक्ति होगी, कहाँ पर द्वितीय विभक्ति हमें करनी होती है, कहाँ पर तृतीय विभक्ति होती है, कहाँ चतुर्थी होती है। बिना कारक के आप व्याकरण नहीं सीख सकते। हम ये कह सकते हैं कि संस्कृत व्याकरण में जो कारक होता है वो हमारे व्याकरण की जान है, जान यानी कि हम प्राण कह सकते हैं। जब प्राण ही नहीं रहेंगे तो हम नहीं रह सकते। इसी तरह से संस्कृत व्याकरण में कारक जब तक समझ में नहीं आएगा तब तक आपको सारी चीज़ समझ में नहीं आ सकती। ठीक है, ऐसे हमें कारक को बहुत अच्छे से समझाएंगे और बहुत ही मस्ती के साथ में आपको हम अच्छे से क्लियर करवा देंगे और आपको याद भी हो जाएगा क्लास के अंदर ही। एक बड़ा टॉपिक आपका प्रत्यय का है, इसमें प्रत्यय, ये हमारा साथ हो गया प्रत्यय। ठीक है, प्रत्यय के अंदर वैसे बहुत सारे प्रत्यय हैं, लेकिन हम इसमें बताएंगे मोस्ट मोस्ट जो आपके प्रत्यय होते हैं, दस पंद्रह प्रत्यय आपको यहाँ समझने होंगे। उनके उदाहरण आपको बताएंगे कैसे हम बनाते हैं किसी धातु के अंदर प्रत्यय जोड़ करके क्या रूप उसका बनता है, किस तरीका से परिवर्तन होता है, कैसे सवाल इसमें से पूछे जाते हैं, ये सारा कुछ मैटर आपको इसमें क्लियर करवा दिया जाएगा। इसके बाद में दोस्तों दो बिंदु और हैं आपके। देखिए आठ नंबर पे एक तो आपका है उपसर्ग, उपसर्ग, ठीक है। उपसर्ग आपको पता ही है कि संस्कृत में बाईस होते हैं। बाईस उपसर्गों के बारे में हम इसमें जानेंगे, इनका उपयोग कैसे करते हैं, कैसे सवाल इसमें से पूछे जाते हैं, इनका क्या मतलब सवाल किस किस तरीका से आ सकता है, खाली स्थान देकर के भी सवाल पूछा जा सकता है, अर्थ के आधार पर भी सवाल पूछा जा सकता है। तो ये सारी बातें आपको यहाँ क्लियर कर दी जाएंगी। एक लास्ट बिंदु है दोस्तों नौ नंबर पे, लिंग व वचन, लिंग और वचन। ठीक है, इसमें हम जानेंगे लिंग, यानी कि आपको पता है कि संस्कृत में तीन लिंग होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग। इसमें हम पहचान करवाएंगे आपको कि पुल्लिंग के शब्द कौन से होते हैं, पुल्लिंग के शब्दों की क्या पहचान होती है, क्या इसका नियम होता है। इसी के साथ में हम जानेंगे स्त्रीलिंग शब्दों को। स्त्रीलिंग शब्द कौन-कौन से होते हैं, ठीक है ना। बहुत सारे ऐसे शब्द होते हैं जो दिखने में स्त्रीलिंग होते हैं बट स्त्रीलिंग नहीं होते। तो इसमें कुछ नियम होते हैं, उन नियम के आधार पर ही हम यह निर्धारण कर पाएंगे कि ये पुल्लिंग है, ये स्त्रीलिंग है, ये नपुंसकलिंग है। जैसे दोस्तों आपका एक शब्द होता है आपका, देखो संधि ले लेते हैं हम, संधि। अब जैसे आपको संधि शब्द दिखने में स्त्रीलिंग लग रहा होगा बट ये स्त्रीलिंग नहीं है मित्रों, ये स्त्रीलिंग शब्द नहीं है। हम आपको नियम बताएंगे तब पता लगेगा कि ये पुल्लिंग शब्द है, पुल्लिंग।
क्योंकि इसमें की प्रत्यय लगा हुआ है। जिस भी धातु के साथ में की प्रत्यय जुड़ेगा तो उससे बनने वाला शब्द आपका पुल्लिंग होगा, ना कि स्त्रीलिंग। दिखने से कुछ नहीं होता है, अंदाजा नहीं लगता है, यहाँ पर कुछ नियम होते हैं, तो ये सारे नियम हम लिंग में जानेंगे। इसके बाद में वचन, तो वचन तो आप समझ जाओगे, जैसे कि आप धातु पढ़ लोगे और आप शब्दरूप जब पढ़ लोगे तो इसकी दिक्कत आपको नहीं आएगी। वचन में जैसे कि कोई वाक्य दिया जा सकता है, कोई पद दिया जा सकता है, कोई शब्द दिया जा सकता है, उसमें हमसे पूछा जा सकता है इसमें कौन सा वचन है, या डायरेक्ट शब्द का वचन भी पूछ सकते हैं कि इसका आप सप्तमी का बहुवचन बताइए, तृतीया का द्विवचन बताइए, पंचमी का एक वचन बताइए, ऐसे भी पूछे जा सकते हैं सवाल वचन से लेकर के, ठीक है। तो इस तरीका से दोस्तों हमने बीएसटीसी के लिए जो संस्कृत का सिलेबस चलता है उसकी यहाँ पर चर्चा की है। तो कुल मिलाकर के हम देखें तो टोटल यहाँ पर नौ टॉपिक आपके चलते हैं। इन नौ टॉपिक्स को हम अच्छे से क्लियर करवाएंगे, लगातार क्लासेज आपकी चलेंगी यहाँ पर। तो ये हमारी पहली क्लास है। एक क्लास मैं आपको और बताऊंगा जिसमें मैं आपको पूरा सिलेबस जैसे मैंने अभी यहाँ समझाया है इसी तरीका से आपको ये भी मैं समझाऊंगा कि जैसे मान लो आप फॉर्म भरोगे तो फॉर्म भरते समय आपको क्या-क्या मतलब सावधानी रखनी होती है। जैसे मान लो आपको आपको पता है दोस्तों, इसमें आपके चार पार्ट आते हैं पूरे पेपर के अंदर। उन चार पार्टों में से लास्ट वाला पार्ट आपका भाषा योग्यता का रहता है। भाषा योग्यता में ही समस्या रहती है, तो मैं आपको अलग से समझा दूंगा कि वहां पर आपको संस्कृत रखनी होगी कि हिंदी रखनी होगी या बौद्ध का ऑप्शन भरना होगा। बौद्ध का ऑप्शन भरने से क्या होगा, केवल संस्कृत भरने से क्या होगा और केवल हिंदी भरने से क्या होगा, मैं आपको क्लियर कर दूंगा। उसके बाद में आपका जो डाउट है हमेशा के लिए बिल्कुल क्लियर हो जाएगा मित्रों। तो ये हमारी आज की क्लास कैसी लगी ज़रूर हमें बताना। इससे रिलेटेड कोई भी आपका डाउट रहता है, कोई भी सवाल होता है तो आप ज़रूर हमें कमेंट के माध्यम से हम तक आप सवाल भेजिए। आपके हर सवाल को यहाँ पर सॉर्ट आउट करने का प्रयास किया जाएगा। लगातार क्लास मिलेंगी आपको, तो चैनल से ज़रूर जुड़ जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटे के निशान को भी प्रेस कर देना, जिससे कि सारी क्लास आपको मिलती रहेंगी दोस्तों। तो ज़रूर बताना क्लास के बारे में, और अच्छी लगती है तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करना। अगली क्लास का इंतज़ार करें, तब तक अपनों का और अपना ध्यान रखें। सबके लिए नमस्कार, धन्यवाद। पुनः मिला।